अल्राइट गाईज कैसे हैं आप से भी लोग आज है हमार पस तीन एंडर वाची जिनका आज हम आपस में कमपेर्जन करने वाले हैं एंड बताने वाले हैं सबसे बेस्ट स्मार्ट वाउच जिसके अंदर भाई सबसे पहले आपको यह S8 Ultra Smartwatch देखने को मिलती है जिसके अंदर आपको 1GB की RAM के साथ 16GB की स्टोरेज देखने को मिलती है प्लस इस वाच के अंदर आप 4G SIM card भी इंसर्ट तरपा होगे लेकिन भाई performance के मामले में यह watch तो काफी सही चलती है बट इस watch के अंदर आपको किसी भी तरीकी का कैमरा देखने को नहीं मिलता है उसके बाद आजाती है भाई हमारी X8 Ultra Smartwatch जिसके अंदर भाई आपको 7MP का एक कैमरा देखने को मिलता है प्लस इस watch के अंदर भी आपको 1GB की RAM के साथ 16GB की स्टोरेज देखने को मिल जाती है और भी खतरनाक फीचर्स आपको इस watch के अंदर देखने को मिलते है जिनके बारे में आपको आगे वीडियो में पता चलने वाला है और भाई लास्ट में आपको मिल जाती है यह S9 Ultra Smart Watch जिसके अंदर भाई आपको 8MP के back camera के साथ 3MP का front camera भी देखने को मिलता है और भाई इस watch के अंदर भी आपको 1GB की RAM के साथ 16GB की स्टोरेज देखने को मिलेगी बाकि चलिए आप बात करते हैं तीनों box के overall contents की जिसमें सबसे पहले open कर लेते है S8 Ultra के box को जिसमें भाई सबसे पहले आपको एक user window देखने को मिलती है देन आपको दो तरीके के steps देखने को मिलेगे फर्स्ट है यह ocean loop और सगिंड वाले सिलिकोन step जो मैंने खो दिये है देन आपको एक charger देखने को मिलती है वो भी Poco pin वाली और last में आपको मिलेगी है कि smart watch ये थे S8 Ultra के सभी box के contents अब open कर लेते हैं हमारी X8 Ultra smart watch को जिसके अंदर वाई सबसे पहले आपको एक ocean loop straps देखने को मिलते हैं देन ये Poco pin वाली charging cable और उसके बाद आपको एक protection के लिए case cover भी दिया गया है बाकि last में आपको एक android smart watch देखने को मिलेगी वो भी camera के साथ last में open कर लेते हैं हमारी S9 Ultra के box को box open करने पे सबसे पहले आपको black color के ocean loop straps देखने को मिलते हैं then आपको orange color में एक और ocean loop straps देखने को मिलेगे और उसके बाद आपको एक dual camera वाली smart watch देखने को मिल जाती है और box के last में आपको एक wireless charging cable देखने को मिलेगी ये थे इस box के साथ मिलने वाले सभी content तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारी S8 Ultra watch के बारे में तो इस watch के अंदर भाई सबसे पहले आपको 2.02 inch की एक TFT display देखने को मिलती है then watch के right side पे आपको एक crown button देखने को मिलता है and उसके नीचे आपको एक microphone देखने को मिलेगा और last में आपको एक power on off button देखने को मिल जाता है बाकी watch के back side पे आपको एक sensor देखने को मिलता है and चारो corners पे real screws देखने को मिलेंगे और इस watch के other side के बारे में बात करें तो other side पे सबसे पहले आपको एक sim slot देखने को मिलता है जिसके अंदर आप अपनी 4G sim card insert कर सकते हो बाकी watch के downside पे आपको एक speaker भी देखने को मिलते है जिसकी मदद से आप must youtube videos या फिर songs का मददा ले सकते हो बाकी अब बात कर लेते हैं इस watch के कुछ internal important features के बारे में तो सबसे पहले इस watch में आपको एक calling feature देखने को मिलता है जिसके लिए आपको अपनी watch में wifi connect करना पड़ेगा या फिर अपनी sim card का use करना पड़ेगा देन आपको एक play store feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप अपनी मन पसंद application को easily download वगरा कर पाऊगे बाकी games वगरा छोटी मोटी खेल पाऊगे लेकिन heavy games download मत करना और last में आपको भाई YouTube feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप 1080pixel तक YouTube वीडियो देख पाऊगे और आपको एक important feature और बताऊँ कि इस watch के अंदर आपको किसी भी तरीकी का camera देखने को नहीं मिलेगा बट guys एक अच्छी बात है कि इस watch के अंदर आपको 1GB की RAM देखने को मिलती है तो guys अगर बात करें इस watch के pricing की तो ये watch around आपको 3000 रुपे के अंदर देखने को मिल जाती है तो ये थे इस watch के साथ मिलने वाले कुछ important features के बारे में चलि है आप बात कर लेते हैं हमारी X8 Ultra watch के बारे में तो आप कर लेते हैं हमारी X8 Ultra watch के features के बारे में तो इस watch के front side पे आपको 2 इंच का एक बड़ा display की मिलता है then आपको right side पे एक crown button देखने को मिलता है और उसके बाद आपको एक microphone देखने को मिलता है और watch के left side में सबसे पहले सबसे साथ मिलें कुछ watch faces के बारे में अपने खीची गई of photos या फिर video's दहेख सकते हैं बाकि उसके बाद आपको एक camera देखने को मिलता है इस watch के अंदर जिसकी मदद से आप mask mask photos या फिर videos बना सकते हो then आपको एक chrome का feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप internet browse बगरा कर सकते हो अपनी watch के अंदर लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको wifi से connect करना पड़ेगा अपनी watch को या फिर internet connect करना पड़ेगा इस watch के अंदर और उसके बाद आपको एक calling feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप worldwide call लगा सकते हो लेकिन उससे पहले आपको एक sim card insert करना पड़ेगा इस watch के अंदर application या फिर games download कर सकते हो इस watch के अंदर but guys इस watch के अंदर heavy heavy games download मत करना क्योंकि इस watch के अंदर आपको only 1GB की RAM के साथ आपको 16GB की storage देखने को मिलती है बाकी YouTube वीडियो वगरा भी आप इस watch के अंदर देख सकते हो तो इस watch में सबसे पहले आपको 2.02 इंच की एक बड़ी display देखने को मिलती है प्लस इस watch के अंदर आपको 3MP का camera भी देखने को मिलता है बाकी watch के right side पे सबसे पहले आपको एक round button देखने को मिलेगा देन आपको एक microphone देखने को मिलता है और last में वही आपको power round off button देखने को मिल जाता है तो अगर watch के back side के बारे में बात करें तो back side पे आपको 4 corners पे real screws देखने को मिलेंगे और उसी के just नीचे आपको एक sensor भी देखने को मिलता है then watch के left side पे आपको एक sim slot भी देखने को मिलता है and watch के down side पे आपको एक speaker gills भी देखने को मिलेगा तो यह थे इस watch के कुछ external features के बारे में चली आप बात कर लेते हैं इस watch के कुछ internal features के बारे में तो सबसे पहले इस watch में भी आपको एक calling feature देखने को मिलता है जिसके लिए आपको अपनी 4G SIM card insert करनी पड़ेगी इस watch के अंदर then आपको एक messaging का feature देखने को मिलता है जिसके थूर आप directly reply बगएरा कर सकते हो अपने messaging बगएरा का and nextly आपको इस watch में एक browser feature देखने को मिलता है जिसके लिए सबसे पहले आपको इस watch के अंदर wifi connect करना पड़ेगा या फिर internet connect करना पड़ेगा बाकि अगर sensor के बारे में बात करें तो तीनों भी watches के अंदर आपको fake sensor देखने को मिलता है जो कि आपके air का भी heart rate बता देती है बाकि उसके बाद आपको एक play store feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप अपने मन पसंद apps डाउनलोड कर सकते हो और games और अगरे करना चाहो तो वो भी easily कर पाओगे लेकिन गाइस इस watch के अंदर भी आपको 1 GB की RAM के साथ 16 GB की storage भी देखने को मिलेगी और भाई watch के लाच में आपको एक camera feature देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप photos या फिर videos बना सकते हो इस watch के अंदर तो चलिए अब मैं आपको S9 Ultra और X8 Ultra के कुछ samples दिखाता हूं camera के और अगर S9 Ultra के pricing के बारे में बात करें तो ये watch आपको around 5000 के अंदर देखने को मिल जाती है तो अगर बात करें तीनों में से सबसे कम बैसे solid watch के बारे में तो सबसे पहले ही आपको S8 Ultra देखने को मिलती है then आपको ये S9 Ultra देखने को मिलेगी और last में आपको ये X8 Ultra watch देखने को मिल जाती है जिसमें भाई सबसे ज़्यादा bezels आपको देखने को मिलते है बाकी अगर color accuracy के बारे में बात करें तो सबसे अच्छे colors आपको XA Ultra watch के अंदर देखने को मिल जाते हैं तो यह थे इन तीनों ही watches के features के बारे में हैं और अगर आप इन तीनों में से कोई सी भी watch मंगवाना चाते हो तो link आपको description देखने को मिल जाएगा और वीडियो अच्छी लगी होते हैं लाइक कर देना चैनल पर पहली बार है और subscribe कर लेना thank you so much for watching